नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी के इस वीडियो में मैं आपको आज 28 दिसंबर 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल में कोविशील्ड की जो है एक भी डोज नहीं, कोवैक्सीन की भी भारी कमी। तो प्रदेश में कोरोना की चौथी लहर से निपटने के लिए कोविशील्ड कोविशील्ड की एक भी डोज नहीं बची है, जबकि कोविशील्ड कोवैक्सीन की भी जो है भारी कमी है। कोविड से लड़ने की तैयारियों को लेकर मंगलवार को ही मॉक ड्रिल में जो है वैक्सीन की कमी उजागर हुई। हिमाचल नववर्ष पर कहीं डीजे तो कहीं कुल्लवी नाटी पर मचेगा धमाल, होटलों में होगी पार्टियां। तो कहीं डीजे पर सैलानियों के कदम थिरकेंगे तो कहीं कुल्लवी नाटी में कदम से कदम मिलाए जाएंगे। हिमाचल हाईकोर्ट ग्रेच्युटी की अदायगी नहीं करने पर प्रधान मुख्य अरण्यपाल वन के वेतन पर रोक, जाने अन्य फैसले। तो न्यायाधीश तरलोक सिंह चौहान और न्यायाधीश वीरेंद्र सिंह की जो है खंडपीठ ने स्पष्ट किया कि बिना अदालत की अनुमति से प्रधान मुख्य अरण्यपाल के वेतन की अदायगी नहीं की जाएगी। मामले की सुनवाई 30 दिसंबर को निर्धारित की गई है। हिमाचल सरकार के मंदिर ट्रस्ट कमेटियों को निरस्त करने के फैसले को हाईकोर्ट में चुनौती। तो प्रदेश सरकार के मंदिर ट्रस्ट कमेटियों को निरस्त करने के फैसले को हाईकोर्ट में जो है चुनौती दी गई है। मंगलवार को सुनवाई पूरी न होने पर मामले को बुधवार के लिए सूचीबद्ध किया गया है। सिरमौर में छः साल में 2307 हेक्टेयर भूमि में बढ़ा लहसुन उत्पादन। तो सिरमौर जिले के किसानों का रुझान लहसुन उत्पादन की तरफ बढ़ रहा है। पिछले छः सालों में 2307 हेक्टेयर भूमि में लहसुन उत्पादन का दायरा जो है बढ़ा है। मुख्यमंत्री के प्रधान निजी सचिव बने विवेक भाटिया, अधिसूचना जो है जारी। तो विवेक भाटिया को मुख्यमंत्री का प्रधान निजी निजी जो है सचिव बनाया गया है। इस संबंध में बुधवार को मुख्य सचिव आर डी धीमान ने अधिसूचना जारी कर दी है। आईएएस किरण भड़ाना सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की नई निदेशक होंगी। पुनर्मूल्यांकन के लिए जो है 9 जनवरी तक करें आवेदन। तो एचपीटीयू हमीरपुर से न्यूज़ है कि तकनीकी विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक अनुपम कुमार ने कहा कि जो अभ्यर्थी पुनर्मूल्यांकन, पुनः जांच और उत्तर पुस्तिका को फोटोकॉपी प्राप्त करना चाहता है वह 9 जनवरी तक आवेदन जो है कर सकते हैं। कांग्रेस स्थापना दिवस राजीव भवन पहुंचे सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू, कार्यकर्ताओं ने किया जोरदार स्वागत। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि पेपर लीक ना होने हो, इस दिशा में सात दिन में पारदर्शी प्रणाली जो है अपनाई जाएगी। अनियंत्रित होकर खाई में गिरी कार, बोलेरो जीप, एक की मौत, दो अन्य घायल हुए। तस्वीरें आप देख सकते हैं। कुल्लू के आनी में दर्दनाक कार हादसा, रानबाग के पास दो भाइयों की मौत। हादसे की हादसे से जो है क्षेत्र में मातम। तो कुल्लू जिला के आनी में एक दर्दनाक कार हादसा पेश आया है, जिसमें दो भाइयों की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि आनी से लगभग 14 किलोमीटर दूर रानबाग के पास जो है एक कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें दो भाइयों की मौत हो गई। इनमें से एक की उम्र 10 वर्ष व दूसरे की 23 वर्ष बताई जा रही है। जोगिंदर नगर में बिजली बिल जमा न करने पर काटा एसबीआई की एटीएम का कनेक्शन। मंडी से न्यूज़ है, गहरे नीले रंग की वर्दी में नजर आएंगे सोलन के ऑटो चालक, आरटीओ ने अनिवार्य किया ड्रेस कोड। सराज की जो है परोण में 300 मीटर खाई में गिरी कार, वार्ड मेंबर सहित तीन लोग घायल, सभी मंडी रेफर। तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। सराज क्षेत्र के जो है परोण नामक स्थान पर बुधवार एक कार के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने से वार्ड मेंबर सहित तीन लोग जो है घायल हो गए। घायलों को साथ लगते प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के जो है चिकित्सक ने मंडी रेफर कर दिया है। चौपाल में खाई में गिरी कार, एक की मौत, दूसरा घायल। सरकारी स्कूल में कार्यरत था, हादसे में जो है जान गंवाने वाला। तो दोस्तों ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।